ब्रिटेन के ग्लूस्टरशायर में एडवर्ड जेनर नाम के एक डॉक्टर थे। उन्होंने चेचक, स्मॉल पॉक्स जैसी खतरनाक बीमारी के उपचार के लिए दुनिया की पहली वैक्सीन टीका लगाई थी। उस समय चेचक के कारण लाखों लोगों की जान जा रही थी। एक मेडिकल छात्र के रूप में जेनर ने पाया कि जिन ग्वालिनों को काउपॉक्स नामक बीमारी हो चुकी थी, उन्हें चेचक होने का खतरा नहीं था। चेचक के कारण मनुष्यों को त्वचा रोग और बुखार से जूझना पड़ रहा था, जबकि इन महिलाओं में बीमारी के नाम मात्र लक्षण पाए गए थे। 14 मई 1796 को जेनर ने एक काउपॉक्स फफोले से द्रव लिया और इसे आठ वर्षीय लड़के जेम्स फिप्स की त्वचा पर लगा दिया। इस कारण उसके शरीर पर एक छाला सा हुआ, लेकिन जेम्स जल्द ही ठीक हो गया। एक जुलाई को जेनर ने उस लड़के को फिर से टीका लगाया। आखिरकार उनका टीका सफल रहा। इसके बाद पूरे यूरोप में डॉक्टरों ने जल्द ही जेनर की नवीन तकनीक को अपनाना शुरू कर दिया, जिससे विनाशकारी बीमारी के नए पीड़ितों में भारी गिरावट आई। 19वीं और 20वीं सदी में जेनर के मॉडल का पालन करने वाले वैज्ञानिकों ने पोलियो, काली खांसी, खसरा, टटेटनस, पीला बुखार, टाइफस और हेपेटाइटिस बी समेत कई अन्य घातक बीमारियों से लड़ने के लिए नए नए टीके विकसित किए। अधिक प्रभावी चेचक के टीके भी समय के साथ विकसित किए गए और 1970 तक विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम चलाए गए। सबके सामूहिक प्रयासों के कारण ही हम चेचक जैसी खतरनाक बीमारी का सफाया करने में सफल रहे।
आशा करते हैं आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।